हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ के हिंदी प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम है अभिनव कुमार बोहरे और मैं आपके लिए लेकर प्रस्तुत हूं एक बहुत ही ब्रीफ, बहुत ही छोटा पर बहुत ही कंसाइज डिस्कशन कि बेसिकली हमें UPSC का एग्जामिनेशन 24 या 25, मतलब इस वर्ष या अगले वर्ष किस समय देना ज्यादा अप्रोप्रिएट होगा। देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, इनके मैसेज आ रहे थे कि सर हम थोड़ा सा कंफ्यूज्ड हैं इस बात पर कि एग्जामिनेशन हमें किस वर्ष देना चाहिए। कहीं ना कहीं UPSC की तैयारी में, कहीं ना कहीं UPSC की जर्नी में चलते हुए हम यहां तक तो आ चुके हैं कि प्री के ज्यादातर सब्जेक्ट्स कवर हो चुके हैं, पर हमें ये कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा कि हम मेन बैटल फील्ड में यानी कि UPSC के एग्जाम सेंटर पे UPSC के पेपर को फेस करने के लिए रेडी हैं या नहीं हैं। ये एक बड़ा प्रश्न है। ठीक है, अब यहां पर मैं आपको कुछ चीजें बताऊं जिसके आधार पर आप आसानी से डिसाइड कर सकते हैं कि आपको इस वर्ष का एग्जाम जो है वो देना है या नहीं देना। इसके कुछ गोल्डन रूल्स हैं। देखिए, इसमें हम चार या पांच चीजों को कंक्लूड कर सकते हैं, चार या पांच चीजों को इंक्लूड कर सकते हैं कि हम ये पैरामीटर अगर फिल करते हैं तो हम एग्जाम देने जा सकते हैं या हमें वो एग्जाम देना चाहिए। लेकिन उसके पहले ये बात मैं क्लियर कर दूं उन सभी एस्पिरेंट को जो सीरियसली UPSC की तैयारी कर रहे हैं कि भाई कभी भी ऐसा नहीं होता, ये कभी भी संभव नहीं है कि आप ये फील करो that you are hundred percent ready for the exam. Okay, मतलब 100% रेडीनेस कभी नहीं आती एग्जामिनेशन में जाने के लिए, आपके दिमाग कभी भी इतना रेडी नहीं होता, यानी कि 100% तो आप कभी नहीं फील करेंगे कि आपको इस बार अटेम्प्ट देना चाहिए। यानी कि आपको इसके लिए तैयार रहना है कि एक छोटी नहीं तो थोड़ी बड़ी एंग्जाइटी होना तय है कि पेपर हॉल में जाना चाहिए या नहीं। अब अगर मैं आपसे कहूं कि 100% रेडीनेस नहीं है तब के केस में आपको किस प्रकार से निर्णय लेना है, तो यहां मैं आपको चार थंब रूल के बारे में बताने वाला हूं। आप इन थंब रूल्स को ध्यान में रखकर आसानी से अपना जो वर्क है, अपना जो डिसीजन है उसे ले सकते हैं। ओके, अब देखिए, अगर मैं आपसे कहूं कि आपको अगर 25 में प्रिपरेशन का रिजल्ट आप इस वीडियो को देखकर निकालते हैं तो याद रखिएगा StudyIQ के जो P2I बैचेस हैं, ये P2I बैचेस मार्च माह का सेकंड बैच लॉन्च हो चुका है और ये जो बैच है, ये बैच आगे मैं इस वीडियो में आपको डिटेल में भी बता दूंगा। ये बैच आप 23,999 के कॉस्ट पर प्रीवेल कर सकते हो और ये कॉस्ट आप एके लाइव कोड पर पा पाओगे।
इसका विशेष ध्यान रखना, ये मार्च महीने का सेकंड बैच है। मार्च महीना क्यों इंपॉर्टेंट है, मैंने अपने स्ट्रेटेजी वीडियो में पहले भी डिस्कस करा है। याद रखिएगा कि अगर कोई स्टूडेंट अपनी जर्नी को 25 के लिए फोकस करके या 26 के लिए फोकस करके चल रहा है तो इस महीने से प्रोफेशनली तैयारी करने पर आपको जो है वो एक बढ़त मिलेगी कि आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट आप साथ में तैयार कर पाओगे। और अगर आपका ऑप्शनल तैयार है, और यही हमारे डिस्कशन का फर्स्ट पॉइंट होगा कि अगर आप अपने आप को देख रहे हैं इस बात पर कि आप देंगे 25 का प्री या 24 का प्री, तो 24 के केस में सबसे पहली चीज है आपका optional subject. Optional subject must be ready. और यहां पर ध्यान दीजिएगा, ऑप्शनल सब्जेक्ट तैयार केवल नहीं होना चाहिए, एटलीस्ट आपने उसे एक बार पूरा और एक बार सतही तौर पर कम से कम पढ़ा हो, सुपरफिशियली रीडिंग में एक बार प्रॉपरली और एक बार उसका सुपरफिशियली सही बट रिवीजन। अगर आपने ये नहीं करा है तब सोचिए और विचार करिए कि आपको प्री देने जाना चाहिए या नहीं, क्योंकि अगर आपका प्री 24 का क्वालिफाई हो भी जाता है तो भी आप मेंस में अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे और प्री क्वालिफाई करना कोई रिवॉर्ड नहीं है इसका। केवल आप मानसिक तौर पर खुश हो सकते हैं, परंतु इसका यथार्थ रूप में कोई रिवॉर्ड नहीं होता। आपका प्री क्वालिफाई हो भी गया तो आप मेंस में रुकने की ज्यादा संभावना होगी। तो मेंस के लिए रेडीनेस है ऑप्शनल। याद रखना, एक लाइन कही जाती है अक्सर, थोड़े मजाक में कहा जाता है कि जैसे लाइफ में लाइफ पार्टनर को चुनना सबसे बड़ा डिसीजन होता है, उसी प्रकार से UPSC में ऑप्शनल उतना ही जरूरी होता है। और ये जो ऑप्शनल है, याद रखना कि अगर आपका तैयार नहीं है आपके प्री देने से पहले, तो ये एक बड़ा मापदंड है डिनाई करने का कि हमें 24 का प्री देना है। हो भी गया तो कोई फायदा नहीं है। तो पहला स्टैंडर्ड, और ये स्टैंडर्ड फुलफिल होगा अगर आप अभी से तैयारी स्टार्ट कर दें। याद रखिए StudyIQ के ये P two I बैचेस हैं, ये मार्च महीने का सेकंड बैच है, 20 मार्च से जो है 24 मार्च से इसमें जो है वो क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। शार्प मॉर्निंग एट ओ क्लॉक का ये बैच है और ये बैच बेहतर है सेल्फ स्टडी से in terms of CAP current affair का प्रोग्राम इसमें इंक्लूडेड होगा, वन टू वन मेंटरशिप होगी। यानी कि मैं आपको आगे इसके बारे में थोड़ा और क्लियरिफिकेशन दूंगा कि भाई वन टू वन मेंटरशिप का इस पे क्या रोल होता है। कैप का प्रोग्राम है, इसमें SIP भी इंक्लूडेड होगा, सक्सेस इन प्रीलिम्स। और अगर मैं स्पष्ट शब्दों में कहूँ ना तो StudyIQ ने सक्सेस इन प्रीलिम्स के लिए 2024 के लिए भी सीरीज लॉन्च करी थी और ये सीरीज अलग से भी लोगों ने खरीदी है। आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी अगर आप जो है P two I batch join करते हैं। तो P two I batch join करने पर SIP खरीदने का जरूरत नहीं होगा, ये आपके कोर्स में इंक्लूडेड होगा। आप चाहे 24 का दें, चाहे आप 25 का दें, चाहे आप 26 का दें।
डन। और इसमें याद रखिए कि मेंस का रेसिडेंशियल प्रोग्राम, अब ये बहुत क्रांतिकारी चीज है। अगर आप आगे जर्नी प्ले करते हैं और आपका प्री क्वालिफाई होता है तो StudyIQ आपको अपने खर्चे पर अपने स्थान पर बुलाएगा। और याद रखिए, दिल्ली में बुलाकर आपका रहना खाना सभी कुछ का खर्चा shall be taken by StudyIQ, और आपको केवल इतना करना है, वो है पढ़ाई। जो टीचर्स आपको पढ़ाते हैं, जो मेंटर्स से आप मिलते हैं, वो मेंटर्स, वो टीचर्स आपको ऑफलाइन मोड पर दिल्ली के अंदर विदाउट एनी कॉस्ट आगे की पूरी जर्नी प्ले कराएँगे। आपके आंसर राइटिंग हो या कोई भी कार्य हो, ताकि आप प्री के बाद अपने मेंस के जो डायमेंशंस हैं उसे क्रिस्टल क्लियर और रॉक सॉलिड कर पाओ। डन। तो ये दोनों ही चीजें, मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम भी और सक्सेस इन प्रीलिम्स प्रोग्राम भी, ये दोनों ही StudyIQ जो है अपनी ओर से पूरा करेगा, साथ ही कैप का प्रोग्राम इंक्लूडेड होगा। डन। अब सुनिए, हम जर्नी पर वापस आते हैं। याद रखना, अच्छा, और डेट हमेशा याद रखिए कि क्लासेस 24 मार्च से स्टार्ट हो जाएँगी, ठीक है। तो देखिए, अगर आपका ऑप्शनल तैयार है तो ये एक बेहतर चीज है, एक बहुत सही डायमेंशन है इस फॉर्म में कि आप जो है अपने आप को रेडी कर पाए। दूसरी चीज याद रखिए कि जो बिग फोर सब्जेक्ट्स हैं, यहां मैं बिग फोर से आशय क्या है, यहां पर है आपका हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमी, पॉलिटी एंड इकोनॉमी। अब यहां ध्यान से सुनिएगा, ये जो सब्जेक्ट्स हैं, ये सब्जेक्ट्स आपने पढ़े भी हों, इन सब्जेक्ट्स का आपने रिवीजन भी करा हो, और साथ ही इन सब्जेक्ट्स में आपका कमांड आ चुका हो। कमांड आ चुका हो का मतलब क्या है, अब मैं यहां पर ना आपको एक चीज क्लियर करने वाला हूं, ठीक, ध्यान से सुनिए। अगर आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते हैं, अगर आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते हैं, आप एक टेस्ट देते हैं, और यहां ध्यान से सुनिएगा, जो मैंने आपको P2I बैचेस बताए, अर्थात प्रीलिम्स टू इंटरव्यू के जो बैचेस मैंने आपको बताए, इसमें टेस्ट सीरीज भी इंक्लूडेड है। तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो टेस्ट सीरीज इसमें आएगी। अब ध्यान से सुनना, अगर आप ये चेक करना चाहते हो कि आप रेडी हैं या नहीं है, तो किसी भी प्लेस का एक स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट पेपर सॉल्व करिए। और यहां ध्यान दीजिएगा, मैंने कहा है स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट पेपर, यानी कि ऐसा ना हो कि आप जो है वो बिलो एवरेज या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टेस्ट पेपर लगा रहे हो जो UPSC के साथ मैच ही नहीं करता उसका पैटर्न। तो UPSC के पैटर्न से मैच करता हुआ टेस्ट पेपर आप लगाएँ, और ये जो टेस्ट पेपर है इसमें एटलीस्ट आपके बिग फोर के, अब यहां एक चीज सुनिएगा, बिग फोर से मेरा आशय जब हो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और उसमें इंक्लूडेड है भाई पर्यावरण, ठीक है। भले ही बिग फोर में नाम से नहीं आता पर ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट के क्वेश्चन तो एक साथ ही होते हैं। तो याद रखिए आपको बिग फोर के क्वेश्चंस जो है वो एटलीस्ट 70% ये बनने चाहिए। मैंने बिग फोर के सब क्वेश्चन कहा है, याद रखिए टेस्ट में 70% बनना ये टेस्ट सीरीज की जो है वो गुणवत्ता में कमी को दर्शाता है। टेस्ट सीरीज में क्वालिटी नहीं है, ठीक, एकदम सिंपल सी बात है, टेस्ट सीरीज में क्वालिटी ही नहीं है तभी आप 70% ला पा रहे हो, अदरवाइज 70% टेस्ट सीरीज में जल्दी नहीं आते। तो याद रखना कि बिग फोर के जो क्वेश्चंस आए वो 70% आपको बनने चाहिए। मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि वो सही हो, ठीक, आप गलत करें लेकिन आपको ये पता हो कि ये गलती से गलत हुए हैं, अदरवाइज मुझे आते हैं, ठीक। मान लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पर कि आपसे प्रश्न पूछा गया कि भाई हिमालय के एरिया में जो है फलाना ढिमकाना वनस्पति मिलती है, आपने उसका आंसर जो है वो मान लीजिए गलत दिया है, तो आपके गलत देने से भी कोई समस्या नहीं है, पर एटलीस्ट आपको सही आंसर बाद में रियलाइज हो जाए कि हाँ एक मिस्टेक के कारण मेरा आंसर गलत हुआ पर मुझे इसका आंसर पता था। तो बिग फोर के जो क्वेश्चंस हैं वो आपको बनने चाहिए और ये तभी बनेंगे जब आपने इन्हें कंप्लीट भी करा हो और इसका रिवीजन भी हो, यानी कि आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट तैयार हो, बिग फोर सब्जेक्ट्स तैयार हो, उनका रिवीजन हो चुका हो, तब आप जो है वो जाएंगे 24 का प्री देने। अगर ऐसा नहीं है तो आप रुकें और पहले 25 को टारगेट करने के बारे में सोचें। और ये भी सत्य है कि अगर आप इस बारे में सोच रहे हैं कि आपको 24 का देना है या नहीं देना है, ठीक, तो यहां ध्यान से सुनिएगा। अगर मैं आपसे कहूं कि आपके दिमाग में ये विचार का आना ये दर्शाता है कि आपने तैयारी कुछ तो करी है। अब याद रखिएगा कि सेल्फ स्टडी आपको करनी ही है, सेल्फ स्टडी से सिलेक्शन होगा, लेकिन दिशा बहुत जरूरी है। मैं आपको डीमोटिवेट नहीं करना चाहता, लेकिन आप एक भ्रम से बाहर आ जाएं। UPSC में जो प्रश्न पूछे गए हैं आप केवल उन प्रश्नों को उठाइए और उठाने के बाद आप ये चेक कर लीजिए कि जिस भी माध्यम से आप पढ़ रहे हैं, मोस्ट प्रोबेबली वो माध्यम जो है वो यूट्यूब होगा या फिर कुछ रेफरेंस बुक्स होंगी। क्या जो रेफरेंस बुक आप पढ़ रहे हो या फिर आप यूट्यूब से जो भी पढ़ रहे हो, क्या उन सभी चीजों में वो सारे डायमेंशन उपस्थित हैं?
जो UPSC ने पहले पूछे हैं। आप एक बार जो है वो किसी प्रश्न को देखें UPSC का, मान लीजिए आप ज्योग्राफी, अब मैं ज्योग्राफी डील कर रहा हूं तो मैं ज्योग्राफी के बारे में एग्जांपल यूज कर रहा हूं, आप नहीं तो हिस्ट्री देख लीजिए, आप कोई सब्जेक्ट देख लीजिए, आप उसके प्रश्न जो आते हैं उन्हें उठाकर चेक करिए किसी भी स्थान से जहां से आप पढ़ते हो। मैं दावे के साथ कहता हूं कि YouTube is a good place for studies but not a good place for every time clearing the exam. Her bar clear करने के लिए बहुत अच्छा माध्यम, नॉलेज के लिए अच्छा माध्यम होगा, नो डाउट है भी, लेकिन जब आप प्रोफेशनल मैनर में वन टू वन फैकल्टी के साथ लाइव क्लास में एक निश्चित संख्या में लोग होते हैं, वहां वो डिस्कस करता है और एक्सपीरियंस शेयर करता है, उस मैनर में पढ़ना, एक क्लास के माहौल में पढ़ना, डेली का आपको, आप सोच कर देखें कितना जो है वो डिसिप्लिन्ड मैनर में क्लास होगी कि शार्प मॉर्निंग या फिर इवनिंग आपकी क्लास स्टार्ट होगी, आप क्लास स्टार्ट करेंगे, फैकल्टी आपका थ्री आवर क्लास लेगा, वो आपको कुछ होमवर्क देगा, कुछ प्रश्न देगा, उसके उत्तर आप लिखेंगे, उसके उत्तर आपको अपलोड करना होंगे और अपलोड करने के बाद एक टीम उसे चेक करेगी और चेक करके वो आपको रिमार्क देगी और फिर अगले दिन उसके डाउट्स आप अपने टीचर से पूछेंगे। टीचर के आप कॉन्टैक्ट में रहेंगे, टीचर आप, आप टीचर से क्लास के बाद भी प्रश्न पूछ सकते हो। एक व्यक्ति अलॉट होगा आपको जो आपका मेंटोर होगा और हर एक स्टेप पर जहां आपको समस्या आएगी वो आपको गाइडेंस देगा। अब इस तरीके से पढ़ना और टॉपिक्स की स्कैवेंजिंग करना, स्कैवेंजिंग करने का मतलब है ये टॉपिक यहां से देख लिया, फिर वो टॉपिक वहां से देख लिया, इसमें जमीन आसमान का अंतर है। तो इसको समझना कि अगर आप आईएएस का एग्जाम निकालना चाहते हो और अपने कम एफर्ट में और जल्दी निकालना चाहते हो तो ये एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है StudyIQ के P2I बैचेस में। बेसिकली इंटरव्यू तक इसमें इंक्लूडेड होता है, ठीक है। तो आपने अगर कुछ तैयारी कर रखी है और 24 के बारे में सोच रहे हैं तो दो मैंने डायमेंशन आपको बताया, सबसे पहले ऑप्शनल सब्जेक्ट का, दूसरा है बिग फोर सब्जेक्ट का, और तीसरा है और लास्ट है ये है, अगर आप ये मानते हैं, अगर आप ये महसूस कर पा रहे हैं कि UPSC के सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के जो पीवाईक्यूज हैं, फाइन, आप सिंपली एक काम करिएगा, देखिए पेपर में अभी कुछ डिले हुआ है, शायद अगर मैं रॉन्ग नहीं हूं तो 16 जून को ये पेपर है। अगर आप अच्छे से ये चाहते हैं कि आप UPSC का पेपर दें या ना दें ये समझ जाएं, तो देखिए बच्चा पढ़ते हुए, स्टूडेंट पढ़ते हुए अक्सर बहुत दूर निकल जाता है जब वो पढ़ाई कर रहा होता है एक्चुअल जो क्वेश्चन पेपर आता है या प्रश्न आता है उससे। वो हिमालय पढ़ना स्टार्ट करेगा या फिर वो फंडामेंटल राइट्स या directive principle of state policy या फिर जो है वो साइंस एंड टेक में कोई टॉपिक या कुछ भी पढ़ना जब स्टार्ट करता है, धीरे धीरे करके वो प्रश्नों से बहुत दूर चला जाता है। आप इस बात को मान लें। क्यों? क्योंकि प्रश्न बहुत एडवांस होते हैं और वो पढ़ना से शुरू करता है बेसिक से, और बेसिक के ही किसी आसपास के टॉपिक में वो बिखर कर खत्म हो जाता है। यानी कि क्वेश्चन का स्तर यह होता है, बच्चा बेसिक से पढ़ना स्टार्ट करता है और बेसिक से पढ़ते हुए यहाँ तक पहुँचता है और इस प्रकार से उसकी गाड़ी जो है वो ऐसे वो हो जाती है, टिल्ट हो जाती है। ये होता है जिस स्तर तक वो सामान्यतः पहुँच पाता है। प्रश्न का स्तर वो यहाँ होता है। अब समझिएगा कि जब आप पीवाईक्यू देखते रहोगे तो आपको समझ में आएगा कि जिस फोर्स से आपने अपने आप को पुश करा वो कहाँ तक आपको लेकर गया। आप इस स्तर पर हो यहाँ से चलते हुए, या फिर आप इस स्तर पर आ चुके हो चलते हुए कि आपको पीवाईक्यू बन रहे हैं। तो टेस्ट सीरीज में बिग फोर के सब्जेक्ट्स का बनना और साथ ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जब आप सॉल्व करो तो उसमें ये आभास आना, ये चीज याद रखना। और मैंने ये नहीं कहा आपसे बिल्कुल भी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में 70% बिग फोर के सब क्वेश्चन बनने चाहिए, ये मैंने नहीं कहा है। ठीक, सहज रूप से आपको प्रश्न पत्र बनना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये एक्चुअल पेपर है, ये उस साल के करंट अफेयर को भी कंटेन करता है, उस वर्ष हुई घटनाओं को भी कंटेन करता है और उस वर्ष की घटनाएँ आपने नहीं पढ़ी हैं तो आपको पूरा नहीं बनने वाला। लेकिन एक फीलिंग आना चाहिए, वो फीलिंग है फैमिलियर फीलिंग। मतलब पे, क्वेश्चन पेपर देखने पर यह नहीं लगना चाहिए कि ये लाइफ में पहली बार देखा है आपने, ठीक, ये फीलिंग नहीं आना चाहिए। आपको ये बिल्कुल नहीं लगना चाहिए कि ये चीज आपने लाइफ में पहली बार देखी है। ये लगना चाहिए कि इसके आसपास की चीजें मैंने बहुत कुछ पढ़ रखी हैं, दिमाग लगा रहा हूँ तो एक उत्तर निकाल पा रहा हूँ, सही होगा या नहीं, इसकी आपके सामने जो है वो थोड़ी एफर्टिंग कंडीशन हो। समझ गए? तो कोशिश करना कि PYQ, test, optional, big four, इनके थ्रू आप परफेक्टली पता लगा सकते हो। ये थंब रूल्स हैं, इनके थ्रू आप आसानी से पता लगा सकते हो कि आपको प्री देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। मेरा ये कहना है, याद रखें कि आप एक बार मेरी जो है मैपिंग की सीरीज जरूर देखिएगा, उसमें मैंने बीच-बीच में बार-बार इस चीज को दोहराया है कि टॉपिक्स को स्कैवेंजिंग के फॉर्म में पढ़ना। स्कैवेंजिंग के फॉर्म में पढ़ने से मतलब है कि टॉपिक को इधर से भी उठा लेना, वहाँ से उठा लेना, ये करना एक अलग चीज है।
ये करना एक अलग माध्यम है पढ़ने का, लेकिन प्रोफेशनल मैनर में पढ़ना, यानी कि आप जैसे स्कूल या कॉलेजेस में जाते थे उस तरीके से डिसिप्लिन्ड मैनर में पढ़कर एग्ज़ाम क्वालिफाई करना, ये एक अलग चीज़ है। इसमें बहुत सारे ऐसे डायमेंशन होते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हिडन होती हैं, और वो हिडन चीज़ें आपको तब तक समझ में नहीं आएंगी जब तक वो डिसिप्लिन नहीं होगा। ये बड़ा सब्जेक्ट है, इस सब्जेक्ट में, इस फील्ड में आपको प्रोफेशनल मैनर की ज़रूरत है। बच्चा जनरली जो है वो आ, कुछ चीज़ों के बारे में अपनी भ्रांति क्रिएट कर लेता है, इस प्रकार से नहीं होता। याद रखिए कि आपको चीज़ों की बहुत अच्छी क्लियरिटी होना ज़रूरी है। क्लियरिटी के लिए मैं आपको रास्ता बता चुका हूं। StudyIQ के जो P to I बैचेस हैं, ये P to I batches launch होंगे, क्लासेस स्टार्ट होगी मार्च में, जो सेकंड बैच है इसकी 24 मार्च से। और ये भी याद रखना कि जो आप कॉस्ट यहाँ देख रहे हो ये 23,999 की कॉस्ट है, और ये कॉस्ट तब है जब आप फैकल्टी कोड का यूज करते हो। यहाँ मेरा फैकल्टी कोड लिखा हुआ है ए के लाइव, ठीक है। तो अगर आप इस कोड को यूज करोगे तो आपको सबसे मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। इसका विशेष ध्यान रखना, मैक्सिमम डिस्काउंट आपको इससे मिलेगा। पर अगर आप क्लियर करना चाहते हो तो मेहनत आपको करनी ही पड़ेगी। ये आप बैचेस आपकी मेहनत को मिनिमम ले आएगा, आपको सही दिशा आसानी से मिल जाएगी। डन। तो आई थिंक आप इस डिस्कशन से इस बात को समझ चुके हैं कि आपको प्री इस वर्ष देना है या नहीं देना है। क्लियर है? तो इस उम्मीद के साथ कि मैं आप सभी को इन पी टू आई बैचेस में देखने वाला हूं, हम मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही किसी डिस्कशन में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.